हेलो दोस्तो स्वागत है आपका हमारे यूटूब चैनल में तो प्यारे दोस्तो आज मैं आपको एक ऐसा रामबार घरेलू नुस्खा बताने वाली हूँ जैसे अगर आपके जांगों में जंगासों में बहुत ज़्यादा खुजली हो गई है और आप भी कोई भी कपड़ा पहनते हैं मोटा कपड़ा पहनते हैं जीन्स पहनते हैं या फिर आप कोई भी कॉटन का कपड़ा पहनते हैं आपको काफी ज़्यादा दिक्कते होती हैं हम बार बार खुजला भी नहीं सकते ये ऐसी प्राइबेट जगा होती है किसी के सामने भी लेकिन अकेले में जब हमें मौका मिलता है तो हम खुजलाने से बाद नहीं आते हैं जिससे हमें काफी जादा बाद में आग पड़ती है और पानी भी लगता है अगर हम ट्वाइलेर जाते हैं तो दोस्तो आज हम आपको एक ऐसा रामबार नुस्खा बताने वाले हैं सिर्फ आपको एक रात करना है और सुबह जब उठेंगे तो आपकी जगासों की खुजली जो है गायब हो जाएगी यानि कि इस नुस्खे को लगाते ही आपकी जंगासों की खुजली का नामों निशान मिट जाएगा और धीरे धीरे आपकी दो तीन दिन अगर आपने इसको इस्तिमाल कर लिया तो आपकी जड़ से जंगासों की खुजली हमेशा के लिए खतम हो जाएगी तो आईए जानते हैं कि आपको क्या करना है बहुत ही सिंपल सा नुस्खा है आज का यह तो प्लीज वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा चैनल पर नए हो तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए तो दोस्तो हमें इसमें सबसे पहली क्या चीज लेनी है थोड़ा सा हमें लेना है सरसो का तेल बिल्कुल आप अपनी जरूरत के मताबिक ले लीजिए तो हमने इतना सा लिया है सरसो का तेल सिर्फ आपको थोड़ा सा ही लेना है और इसमें हमें बहुत ही सिंपल सी चीज लेनी है तो फ्रेंट्स आपको क्या लेना है? आपको लेना है थोड़ा सा पानी यानि कि हमने जितना तेल लिया है उसमें हम जरा साथ 2-3 बूंदे हम पानी की इसमें डाल लेंगे इस तरीके से आपको 2-3 बूंदे डालनी है सरसो के तेल में ध्यान रखना अब इसको आपको अच्छी तरह से उंगली से मिला लेना है मिलाने के बाद में इसकी कंसिस्टेंसी जो है दोस्तों बहुत ज़्यादा गाड़ी हो जाएगी और लेकिन आप सोच तेंगे पानी को सरसो के तेल में मिलाने से बहुत ज़्यादा पतला हो जाएगा लेसा नहीं है आप इसको अच्छे से मिला लीजिए और अपने जंगासों पर इसको लगा लीजिए आपको एक ही बार के लगाने से बहुत ही जादा फाइदा मिलेगा बेहद ही कारगर और आजमाया हुआ घरेलू नुसका है तो प्लीज आप इसको जरूर ट्राइ कीजिएगा इससे है ना बिल्कुल कमाल कन उसका बिना पैसा खर्च किया आप अपनी जंगासों की खुझली को जड़ से खतम कर सकते हैं